नमस्कार दोस्तों, श्यामा हेल्पिंग सेंटर पर आपका स्वागत है। आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि जो bihar ssc की तरफ से इंटर लेवल पर वैकेंसी निकला है उसके फॉर्म को कैसे फिल करना है। तो दोस्तों, मैं आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप हर प्रोसेस बताऊंगा कि कैसे आपको फॉर्म को फिल करना है। तो दोस्तों, उससे पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको अप्लाई करने के लिए क्या करना है कि ये bihar ssc के ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है। मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो आप वहां से क्लिक करके इस पेज पर आ जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए सूचना पट, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पर देखिए सत्ताईस नौ दो हज़ार तेईस, click here to apply for advertisement number two slash तेईस second inter level combined competitive examination, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही अब आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए लिखा है सबसे ऊपर में click here to apply for advertisement number second inter level combined competitive examination. ठीक, उसके बाद यहाँ पर लिंक है, लिंक पर क्लिक here पर क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देखिए इंपॉर्टेंट डेट्स है, commencement of online application form कब से शुरू हो गया है, सत्ताईस नौ दो हज़ार तेईस ले। Closing date of online registration कब तक इसका लास्ट डेट है, तो नौ ग्यारह दो हज़ार तेईस यानी कि नौ अक्टूबर को रात के ग्यारह बज के उनसठ पी एम तक है। दोस्तों यहाँ पर देखिए click here to view advertisement, इस पर क्लिक करके आप इसके बारे में भी देख सकते हैं, इसके Notification के बारे में। वैसे इसके Notification को मैं ऑलरेडी एक वीडियो में एक्सप्लेन कर रखा हूं, तो मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो आप वहां से देख लेंगे। देखिए दोस्तों, अब आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पर देखिए ऑनलाइन सर्विसेज लिखा है, ऊपर में लिखा है रजिस्ट्रेशन। सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे, your current session will expire in twenty minutes. दोस्तों आपको ये जो फॉर्म है बीस मिनट के अंदर फिल कर देना है। सबसे पहले यहाँ पर देखिए नेम ऑफ एप्लीकेंट, यहाँ पर आपको अपना नाम लिखना है, जो कि आपके टेंथ क्लास के मैट्रिक मार्कशीट में वही नाम लिखेंगे यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पर और उसमें मिस्टर मिसेज कुछ नहीं लगाना है। उसके बाद जेंडर सेलेक्ट कर लेना है, मेल फीमेल जो भी आप हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए डोमिसाइल ऑफ बिहार स्टेट, आप बिहार से हैं तो यस करेंगे, नहीं है तो नो कर देंगे। उसके बाद कैटेगरी, किस कैटेगरी से आप आते हैं, general, E B C, B C, S C, S T जो भी है आप उसको चूज कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर do you belong to E W S, क्या आप ई डब्ल्यू एस से आते हैं? अगर यहाँ पर जनरल में करेंगे तो यहाँ पर ऑप्शन हो जाएगा, अगर किसी और कास्ट से हैं तो आप सिंपली यहाँ पर ये डिसेबल रहेगा। Do you belong to non creamy layer, क्या आप बी सी हैं तो नॉन क्रीमी लेयर से आते हैं तो यस कर देंगे, आते हैं, नहीं आते हैं तो नो कर देंगे। दोस्तों are you person with disability, अगर आप दिव्यांग हैं तो यस करेंगे, नहीं है तो नो कर देंगे। अगर मान लीजिए आप यस करेंगे तो यहाँ पूछेगा परमानेंट है या फिर टेम्पोररी है, तो आप उसको चूज कर लेंगे। उसके बाद देखिए are you ex serviceman, क्या आप भूतपूर्व सैनिक हैं, अगर हैं तो यस करेंगे, नहीं है तो नो कर देंगे। अगर यहाँ पर यस करेंगे तो कब से कब तक करा था आपने काम उसको लिख देंगे। और अब उसके बाद देखिए यहाँ पर worked working as a contractual employ in Bihar government, क्या आप बिहार सरकार में संविदा पर नौकरी कर रहे हैं, अगर कर रहे हैं तो यस करेंगे, नहीं है तो नो कर देंगे। अगर यस करेंगे तो कब से करना है उस पर यहाँ पर डेट लिखना होगा, नहीं तो छोड़ देंगे इसको।
अब यहाँ पे देखिए Bihar government employee who has rendered not less than three years regular and continue service. देखिए क्या आप बिहार सरकार के कर्मचारी हैं जिन्होंने कम से कम तीन साल नियमित एवं रेगुलर सेवा की है। दोस्तों क्या बिहार सरकार में तीन साल उससे अधिक काम किया है? काम किया है तो यस करेंगे, नहीं तो नो कर देंगे। अब यहाँ पे देखिए which attempt is on inter level examination, inter स्तरीय परीक्षा का कौन सा प्रयास है, first second third fourth fifth जो भी आपका है उसको चूज कर लेंगे। तो यहाँ पर सेकंड निकला है तो यहाँ पर तो थ्री फोर फाइव देने का कोई मतलब ही नहीं है, वन कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर लिखना है, यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर कंफर्म लिखना है। उसके बाद यहाँ पर ईमेल आईडी लिखना है, उसके बाद कंफर्म ईमेल आईडी फिर से वही ईमेल आईडी लिखना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ चूज कर लेना है। डेट ऑफ बर्थ चूज कर लेंगे तो यहाँ पर एज एज ऑन एक अगस्त दो हज़ार तेईस तक कितना आ रहा है वो यहाँ पर कैलकुलेट कर देगा। और उसके बाद देखिए दोस्तों ये जो कैप्चा कोड है, ये जो कोड है इस कोड को इस बॉक्स में लिखना है। लिखने के बाद सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। दोस्तों अब यहाँ पर पूछ रहा है एडिट या फिर कंफर्म एंड नेक्स्ट। दोस्तों यहाँ पर एक बार आपका ये डिटेल्स फिल हो जाएगा तो दोबारा आप इसको चेंज नहीं कर सकते। अगर दोस्तों आप एक बार सब डिटेल्स अच्छे से मिला लेंगे, अगर सब ठीक है तो कंफर्म एंड नेक्स्ट पर कर देंगे। अगर कुछ दिक्कत है, गलत है तो आप एडिट पर करके उसको एडिट कर देंगे। तो यहाँ पर मैं कंफर्म एंड नेक्स्ट पर क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पर पूछ रहा है कि are you sure, okay पर क्लिक कर देंगे। दोस्तों उसके बाद यहाँ पर देखिए आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है और पासवर्ड है आपके मोबाइल नंबर पर और ईमेल आईडी पर सेंड कर दिया गया है और यहाँ पर भी शो हो रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो चुका है। यहाँ पर जो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड है आपके मोबाइल नंबर पर और ईमेल आईडी पर सेंड कर दिया गया है और यहाँ पर आपका शो भी हो रहा है। अब आपको क्या करना है, क्लिक here for login पर क्लिक करना है। लॉगिन करने के लिए लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर पूछेगा रजिस्ट्रेशन नंबर और यहाँ पर पासवर्ड और ये जो कैप्चा कोड है, कैप्चा कोड को इस बॉक्स में लिखेंगे। लिखने के बाद लॉगिन पर क्लिक करेंगे। दोस्तों लॉगिन करने के बाद अब आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए स्टेप वन पर्सनल डिटेल्स, यहाँ पर आपको अपना पर्सनल डिटेल्स फिल करना है। तो देखिए यहाँ पर आपका नेम हो गया, यहाँ पर आपको अपना पिताजी का नाम लिखना है, फादर्स नेम, यहाँ पर मदर्स नेम, यहाँ पर जेंडर हो गया, यहाँ पर डोमिसाइल ऑफ बिहार हो गया। अब देखिए issue date of domicile certificate, दोस्तों यहाँ पर जो आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट है, निवास प्रमाण पत्र, उसका डेट कौन सा है आप उसको यहाँ पर चूज कर लेंगे। दोस्तों ये जो डेट है आपके जो सर्टिफिकेट है उसके ऊपर कॉर्नर में लिखा होगा। अब यहाँ पर देखिए issue number of domicile certificate, आपका जो निवास प्रमाण पत्र है उसका संख्या कितना है उसको आप इसमें लिख देंगे, बी आर सी सी ओ करके कुछ होगा, ठीक है। अब उसके बाद यहाँ पर देखिए अस्थायी निवास प्रमाण पत्र जारी करने वाला प्राधिकार किसने आपका जारी किया था, तो R O C O S D O D M किस लेवल का है आप उसको चूज कर लेंगे। तो अधिकतर आर ओ लेवल का ही रहता है, ब्लॉक लेवल का, तो आप इसको चूज कर देंगे। अब उसके बाद देखिए कैटेगरी हो गया यहाँ पर आपका, यहाँ पे B C E B C N C L certificate number, S C S T caste certificate number, जो भी है यानी आपका जाति प्रमाण पत्र है उसका यहाँ पर नंबर लिखना है, कब इशू हुआ था उसको आप यहाँ पर डेट चूज कर लेंगे। अब सर्टिफिकेट कौन इशू किया था उसको आप चूज कर लेंगे। अब यहाँ पे देखिए उसके बाद Are you a person with disability, सब तो नो है, आपने रजिस्ट्रेशन करते वक्त सब डिटेल्स फिल कर दिया था। अब यहाँ पर देखिए वार्ड ऑफ फ्रीडम फाइटर, क्या आप स्वतंत्रता सेनानी के आश्रित हैं? अगर हैं तो यस करेंगे, नहीं हो तो नो कर देंगे। अब उसके बाद देखिए नेशनलिटी, आप किस देश से आते हैं, इंडियन है तो इंडियन कर देंगे। Do you have Aadhaar card, क्या आपके पास आधार कार्ड है तो, है तो यस कर देंगे। तो उसके बाद यहाँ पर आपको आधार नंबर लिखना होगा। यहाँ पर आईडी प्रूफ, पहचान पत्र, आधार कार्ड दिए तो आधार कार्ड चूज कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर फिर से आपको अपना आधार कार्ड का नंबर लिखना होगा। यहाँ पर आप पैन कार्ड, डीएल, पासपोर्ट भी दे सकते हैं, तो आधार कार्ड दे देंगे तो सही रहेगा। और उसके बाद identification mark of the candidate, दोस्तों कहीं पर आपका कटा फटा हो या फिर कहीं पर तिल हो तो आप उसको यहाँ पर लिख देंगे। मान लीजिए आपके बायां हाथ पर तिल है तो लिख देंगे a mole mark on left hand. उसके बाद यहाँ पर देखिए have you ever been debarred from any competitive examination, दोस्तों क्या कभी आपको कॉम्पिटेटिव एग्जाम से बाहर निकाला गया है? अगर निकाला गया है तो यस करेंगे, नहीं है तो नो कर देंगे। अब उसके बाद यहाँ पर देखिए कॉरेस्पॉन्ड एड्रेस, पत्राचार का पता, तो दोस्तों यहाँ पर आपको अपना फुल एड्रेस लिखना है, ठीक है। यहाँ पर भी लिख देंगे अपना विलेज लिख देंगे और यहाँ पर विलेज मोहल्ले का नाम लिख देंगे। यहाँ पर पुलिस स्टेशन, यहाँ पर पोस्ट ऑफिस, यहाँ पर किस स्टेट से आते हैं उस स्टेट। उसके बाद यहाँ पर अपना डिस्ट्रिक्ट लिख देंगे, यहाँ पर अपना पिन कोड लिख देंगे। और दोस्तों यहाँ पर देखिए आपका करस्पॉन्ड एड्रेस और परमानेंट एड्रेस सेम है तो आप इसको यहाँ पर टिक कर देंगे। टिक करने के बाद यहाँ पर सब डिटेल्स फिल हो जाएगा, तब सबमिट पर क्लिक कर देंगे। दोस्तों आप जब सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आएगा are you sure to submit, आप ओके पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही यहाँ पर देखिए आपका स्टेप वन कंप्लीट हो चुका है, ग्रीन हो गया। अब आपको स्टेप टू में क्या करना है, पेमेंट करना है। तो देखिए पेमेंट प्रोसेस, यहाँ पर आपको पेमेंट प्रोसेस पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए पेमेंट बैंक, भुगतान बैंक, आईसीआईसीआई, एसबीआई किसको द्वारा करना चाहते हैं, तो आप दोनों में से कोई भी चूज कर लेंगे। अब उसके बाद प्रोसेस ऑनलाइन पेमेंट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप ओके पर क्लिक कर देंगे। दोस्तों आपको कैसे पेमेंट करना है, यहाँ पर ऑप्शन आ गया, आप डेबिट कार्ड से भी कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड से भी कर सकते हैं, इंटरनेट बैंकिंग से भी कर सकते हैं, यूपीआई से भी कर सकते हैं। मान लीजिए हमको यहाँ यूपीआई से करना है तो यूपीआई पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आ जाएगा UPI QR code, QR code पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर क्यूआर कोड स्कैन करने का आ जाएगा, लेकिन हम उसको छोड़ देंगे। हम क्या करेंगे, उस यहाँ पर जो इंटर यूपीआई आईडी है उसको चूज कर लेंगे। चूज करने के बाद यहाँ पर अपना यूपीआई आईडी लिखेंगे। लिखने के बाद वैलिडेट यूपीआई आईडी पर क्लिक करेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पर पे नाउ पर क्लिक कर देंगे। दोस्तों पे नाउ पर क्लिक करेंगे तो आपका जो फ़ोन पे होगा, जो भी होगा यूपीआई आईडी, उस पर रिक्वेस्ट चला जाएगा। रिक्वेस्ट जाने के बाद आपको पेमेंट करना होगा। दोस्तों यहाँ पर हमारा पेमेंट ऑनलाइन हो चुका है। यहाँ पर लिखा भी है your online payment successfully processed. अब हमको स्टेप थ्री पर क्लिक करना है, एजुकेशन डिटेल्स पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको अपना डिटेल्स क्लिक करना है।
एजुकेशन डिटेल्स यहाँ पर टेंथ या फिर इक्विवेलेंट जो भी पास किया है, सब्जेक्ट कौन कौन सा था लिख देंगे, बोर्ड कौन सा था लिख देंगे, उसमें टोटल मार्क्स कितना था आपका उसको लिख देंगे, टोटल में से कितना आया था उसको यहाँ पर लिख देंगे। यहाँ पर परसेंटेज कैलकुलेट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर सर्टिफिकेट नंबर जो आपका सर्टिफिकेट होगा मार्कशीट उसके ऊपर लिखा होगा, उसको देख के आप यहाँ पर लिख देंगे। और डेट इशू कब हुआ था सर्टिफिकेट उसका भी डेट यहाँ पर लिख देंगे, वो भी आपका जो मार्कशीट होगा उसके लास्ट में नीचे लिखा होगा। अब यहाँ पर देखिए ट्वेल्व या फिर इक्विवेलेंट बारहवीं का सिलेक्ट कोर्स, कोर्स कौन सा था आपका, ट्वेल्व इंटरमीडिएट साइंस या फिर ट्वेल्व कॉमर्स आर्ट्स डिप्लोमा जो भी था आप उसको चूज कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर सब्जेक्ट कौन कौन सा था उसको लिख देंगे, यहाँ पर कौन सा बोर्ड से पास किए थे उसको लिख देंगे, टोटल मार्क्स कितना था उसको लिख देंगे, टोटल में से कितना मार्क्स आपका आया था उसको यहाँ पर लिख देंगे। उसके बाद यहाँ पर परसेंटेज कैलकुलेट हो जाएगा, यहाँ पर सर्टिफिकेट नंबर लिख देंगे जो आपका मार्कशीट पर लिखा होगा ऊपर में। उसके बाद यहाँ पर सर्टिफिकेट कब आपका इशू हुआ था उसका डेट मार्कशीट पर लिखा होगा नीचे, आप उसको लिख देंगे। इतना करने के बाद यहाँ पर आपको अपना टेक्निकल स्किल आप इंटर करना है। यहाँ पर अगर मान लीजिए आप ऐसा जॉब के लिए अप्लाई करना है जिस पर यहाँ पर हिंदी टाइपिंग का ज़रूरत है या फिर इंग्लिश टाइपिंग का, तो आप उसका यहाँ पर डिटेल्स लिख देंगे, किस इंस्टीट्यूट से किए थे उसका नाम लिख देंगे दोनों में, जिससे आप जो भी आपका होगा हिंदी या इंग्लिश उसको लिख देंगे दोनों में। सर्टिफिकेट नंबर कितना था आप उसको लिख देंगे, प्रमाण पत्र संख्या हिंदी का भी इंग्लिश का भी अगर होगा तो। उसके बाद कब आपका इशू हुआ था उसका सर्टिफिकेट का डेट लिख देंगे, इंग्लिश का भी और हिंदी का भी। उसके बाद देखिए have you done any computer course, अगर आपने कोई कंप्यूटर कोर्स किया है तो यस कर देंगे, नहीं किया है तो नो कर देंगे। अगर मान लीजिए यस करेंगे तो किस संस्थान से किए थे इंस्टीट्यूट का नाम लिख देंगे, कौन सा आपका कोर्स था उसको लिख देंगे, A D C A D C A जो भी था। उसके बाद यहाँ पर सर्टिफिकेट नंबर प्रमाण पत्र संख्या लिख देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपका जो सर्टिफिकेट था कब इशू हुआ था उसका डेट यहाँ पर लिख देंगे। लिखने के बाद सबमिट पर क्लिक कर देंगे। दोस्तों सबमिट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आएगा are you sure to submit, आप ओके पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पर आपका जो स्टेप थ्री है कंप्लीट हो चुका है। अब उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पर स्टेप फोर पर आपको क्लिक करना है, फोटो एंड सिग्नेचर अपलोड करने के लिए, इस पर आप क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका आ जाएगा अपलोड रिक्वायर्ड इमेज। दोस्तों यहाँ पर आपको अपना फोटो अपलोड करना है, upload passport size recent photograph. तो दोस्तों यहाँ पर जो आपका फोटो है एक महीने से पुराना नहीं होना चाहिए और उसका जो साइज है यहाँ पर दिया हुआ है बीस के बीच से पचास के बी के बीच, और यहाँ पर उसका विड्थ का भी दिया है और 200 पिक्सल बाई 230 पिक्सल हाइट। और यहाँ पर आपको अपना सिग्नेचर अपलोड करना है इंग्लिश में और यहाँ पर आपको सिग्नेचर अपलोड करना है हिंदी में। इसका जो साइज होगा 10 के बी या 20 के बी के बीच होगा सिग्नेचर का। दोस्तों देखिए फ़ोटो अपलोड करने के लिए क्या करना है आपको, यहाँ पर जो चूज फाइल है चूज फाइल पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जिस फाइल में आपने अपना जो फोटो है उसको रखा आप उसको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद ओपन पर क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पर फोटो आ जाएगा। सिग्नेचर का भी सेम वैसा ही करना है आपको।
चूज़ फाइल पर क्लिक करेंगे और जहाँ पर रखेंगे उस फाइल में जाएंगे और उस फाइल में जाने के बाद जहाँ भी आपका सिग्नेचर होगा आप उसको सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर आपका देखिए शो हो जाएगा। यहाँ पर साइज़ दिया हुआ है, इसलिए देखिए मेरा सिग्नेचर कट रहा है, तो आप साइज़ इसको 200 पिक्सल बाई 60 पिक्सल हाइड कर लेंगे। कैसे करना है तो उसका वीडियो मेरे चैनल पे होगा, आप सर्च करेंगे तो वहाँ पर आ जाएगा कैसे इमेज साइज़ को आप पिक्सल में कन्वर्ट करें, ठीक है, आप वहाँ से देख लेंगे। क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा are you sure to upload, तो ओके पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर आपका स्टेप फोर भी कंप्लीट हो चुका है। दोस्तों अब यहाँ पर देखिए स्टेप फाइव में आपको क्या करना है, अपलोड लाइव फोटो। दोस्तों यहाँ पर आपको अपने लैपटॉप से जो वेबकैम है उससे लाइव फोटो खींचना होगा और उसको अपलोड करना होगा।
तो दोस्तों देखिए यहाँ पर फ़ोटो अपलोड करने के लिए क्या करना है, यहाँ पर जब आप फ़ोटो अपलोड लाइव फ़ोटो पर क्लिक करेंगे तो आपके यहाँ पर जो फ़ोटो है शो हो जाएगा। उसके बाद टेक फ़ोटो पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आपका सामने जो फ़ोटो होगा शो हो जाएगा। और दोस्तों अगर फ़ोटो सही नहीं है, अगर आप दोबारा लेना चाहते हैं तो टेक फ़ोटो पर क्लिक करके आप दोबारा ले सकते हैं। अब उसके बाद नीचे देखिए यहाँ पर डिक्लेरेशन है, डिक्लेरेशन में I hereby declare that आप इसको टिक कर देंगे। टिक करने के बाद यहाँ पर आप लिख रहा है स्थान प्लेस, आप कहाँ से फॉर्म भर रहे हैं उसको यहाँ पर लिख देंगे। लिखने के बाद सबमिट पर क्लिक कर देंगे।
सबमिट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आएगा are you sure want to upload selected image, okay पर क्लिक कर देंगे। अब उसके बाद देखिए नीचे आएंगे, यहाँ पर आपका फ़ोटो ठीक है, अगर ठीक नहीं है तो री अपलोड लाइव फोटो पर क्लिक करके दोबारा आप कर सकते हैं। और अगर सब ठीक है तो यहाँ पर फाइनल सबमिट जो बटन है इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों आपके सामने ऐसा ओपन हो जाएगा। यहाँ पर जो आपका फॉर्म है सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। अब यहाँ पर देखिए आपको क्या करना है, print payment slip. Payment slip को प्रिंट करने के लिए इस पर आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करेंगे आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर क्लिक किया टू प्रिंट this page, इस पर आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद ऐसा होगा, उसके बाद सेव पर क्लिक कर देंगे। फिर से सेव पर क्लिक करेंगे, आपका डाउनलोड हो जाएगा। अब उसके बाद देखिए print application slip, application form print करने के लिए इस पर आपको क्लिक करना होगा। क्लिक here to print this page, इस पर आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करेंगे तो सेव करने के लिए आ जाएगा, उस पर आपको क्लिक करना होगा। फिर से यहाँ पर आपको सेव पर क्लिक कर देना है, आपका जो एप्लीकेशन है डाउनलोड हो जाएगा। और दोस्तों ये आपका फाइनली सबमिट हो चुका है। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो, वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thank you.